नमस्कार, Sujas Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अश्विनी सिरोही। एक नजर हेडलाइंस पर। राजस्थान के नवनियुक्त राज्यपाल श्री हरिभाऊ किसनराव बागड़े ने ली शपथ। मुख्य न्यायाधीश श्री मनिन्द्र मोहन श्रीवास्तव ने दिलवाई शपथ। पचपदरा विधानसभा क्षेत्र से आए प्रतिनिधिमंडल ने बजट के लिए जताया मुख्यमंत्री का आभार। हर क्षेत्र के समग्र विकास के लिए कृत संकल्पित राज्य सरकार। राजस्थान अनुसूचित जनजाति परामर्शदात्री परिषद की पहली बैठक। राज्य बजट में टीएसपी फंड की राशि बढ़ाकर की गई 1500 करोड़ रुपए। राजस्थान के नवनियुक्त राज्यपाल श्री हरिभाऊ किसनराव बागड़े ने आज राजभवन में आयोजित समारोह में शपथ ग्रहण की। मुख्य न्यायाधीश श्री मनिन्द्र मोहन श्रीवास्तव ने नवनियुक्त राज्यपाल श्री बागड़े को शपथ दिलवाई। शपथ समारोह में मुख्यमंत्री श्री bhajanlal sharma, विधानसभा अध्यक्ष श्री वासुदेव देवनानी सहित मंत्रिपरिषद के सदस्य और विधायक मौजूद रहे। वहीं नेता प्रतिपक्ष सहित अन्य विशिष्ट अतिथियों ने भी समारोह में शिरकत की। शपथ ग्रहण समारोह से पहले राज्यपाल श्री हरिभाऊ किसनराव बागड़े आज गोविंद देव जी मंदिर पहुंचे, जहां उन्होंने भगवान के दर्शन कर विधिवत पूजा अर्चना की और प्रदेशवासियों की मंगल और खुशहाली की कामना की।
मैं
मैं हरिभाऊ किसनराव बागड़े ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं श्रद्धापूर्वक राजस्थान के राज्यपाल के कृत्यों का निर्वहन करूंगा तथा अपनी पूरी योग्यता से संविधान और विधि का परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण करूंगा और मैं राजस्थान की जनता की सेवा और कल्याण में निरत रहूंगा।
विकासोन्मुखी बजट 2024-25 के तहत विधानसभा क्षेत्र पचपदरा के लिए महत्वपूर्ण विकास कार्यों की घोषणा करने के लिए पचपदरा विधानसभा क्षेत्र से आए प्रतिनिधिमंडल ने मुख्यमंत्री आवास पर मुख्यमंत्री श्री bhajanlal sharma का आभार जताया। मुख्यमंत्री ने इसकी जानकारी देते हुए अपने सोशल मीडिया संदेश में लिखा, राजस्थान के सर्वांगीण विकास को समर्पित प्रदेश के विकासोन्मुखी बजट 2024-25 के तहत पचपदरा के लिए महत्वपूर्ण विकास कार्यों के प्रस्तावित होने के उपरांत आज मुख्यमंत्री आवास पर पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री श्री कैलाश चौधरी और विधानसभा पचपदरा के विधायक श्री अरुण चौधरी के नेतृत्व में विधानसभा क्षेत्र के सम्मानित नागरिकों ने इन अनुदानों के लिए प्रदेश और सरकार का आभार जताया, जिसके लिए आप सभी का अभिनंदन प्रकट करता हूं। हमारी सरकार प्रदेश के हर क्षेत्र के समग्र विकास के लिए कृत संकल्पित है।
मुख्यमंत्री श्री bhajanlal sharma ने कहा कि राज्य सरकार पंडित दीनदयाल उपाध्याय के एकात्म मानववाद की विचारधारा का अनुसरण करते हुए समाज के वंचित और कमजोर वर्ग के कल्याण के लिए निरंतर कार्य कर रही है। राज्य सरकार ने संविधान की मंशा के अनुरूप जनजाति परामर्शदात्री परिषद का गठन किया है। इस परिषद के सुझावों के अनुरूप निर्णय लेकर आदिवासी समुदाय के जीवन स्तर में परिवर्तन लाने का कार्य किया जाएगा। श्री शर्मा मंगलवार को राजस्थान विधानसभा में आयोजित राजस्थान अनुसूचित जनजाति परामर्शदात्री परिषद की पहली बैठक को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि जनजाति समुदाय के कल्याण की भावना से अनुसूचित जनजाति के विकास और सशक्तिकरण के लिए प्रावधित टीएसपी फंड की राशि इस बजट में 1000 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 1500 करोड़ रुपए कर दी गई है। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिए कि राज्य के वन धन केंद्रों को अधिक से अधिक सुविधाएं उपलब्ध करवाकर स्थानीय उत्पादों को प्रोत्साहन दें। उन्होंने कहा कि आदिवासी क्षेत्रों में होने वाले जामुन, सीताफल, हर्बल गुलाल जैसे उत्पादों की प्रभावी मार्केटिंग कर उन्हें उचित बाजार उपलब्ध करवाएं, जिससे आदिवासी समुदाय के लोग आर्थिक रूप से सशक्त बन सकें। सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार मंत्री कर्नल राज्यवर्धन राठौड़ ने कहा कि राज्य सरकार विभिन्न नवाचारों के माध्यम से युवाओं के लिए आधुनिक प्रौद्योगिकी में विश्व स्तरीय सुविधाएं उपलब्ध करा रही है। Blockchain, behavioural science, cyber security जैसी आधुनिकतम प्रौद्योगिकी को अपनाने में राजस्थान अग्रणी है और इन तकनीकों के माध्यम से राज्य सरकार द्वारा युवाओं को प्रशिक्षण और कौशल के संवर्धन के अनेक अवसर उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार मंत्री कर्नल राज्यवर्धन राठौड़ मंगलवार को Rajasthan centre of advanced technology परिसर में बिहेवियरल लैब, साइबर सुरक्षा सिमुलेशन लैब और ब्लॉकचेन एक्सपीरियंस सेंटर के उद्घाटन समारोह को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने युवाओं का आह्वान किया कि वे आगे आएं और नए राजस्थान की परिकल्पना को साकार करें। इस अवसर पर कर्नल राठौड़ ने R-CAT के कार्यों की समीक्षा भी की। R-CAT की कार्यकारी निदेशक श्रीमती ज्योति लुहाडिया ने बताया कि R-CAT पहला आईटी फिनिशिंग स्कूल है। उच्च शिक्षा मंत्री श्री प्रेमचंद बैरवा ने आज विधानसभा में स्पष्ट किया कि प्रदेश में राजसेस के अंतर्गत खोले गए महाविद्यालयों को बंद करने का राज्य सरकार का कोई विचार नहीं है। उन्होंने बताया कि इन महाविद्यालयों के विभिन्न मापदंडों पर समीक्षा के लिए उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया है। राज्य सरकार को समिति की रिपोर्ट प्राप्त हो गई है। उन्होंने आश्वस्त किया कि रिपोर्ट का परीक्षण कर इनके संबंध में जल्द ही यथोचित निर्णय लिया जाएगा।
हमारे पास कमेटी की तो रिपोर्ट भी आ चुकी है और इस पे हम चर्चा कर रहे हैं। उच्च स्तरीय कमेटी की जांच हमारे पास सरकार के पास आ गई है और निश्चित रूप से जल्दी इस पे निर्णय लिया जाएगा। जल्दी कर लेंगे, जांच कर रहे हैं, जांच होते ही आपको बता देंगे। तीस आठ दो हजार चौबीस तक ये पूर्ण होने की पूरी संभावना, निश्चित रूप से इस महीने के लास्ट तक आपकी कॉलेज उसमें संचालित हो जाएगी।
जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी मंत्री श्री कन्हैयालाल चौधरी ने विधानसभा में आश्वस्त किया कि पिलानी विधानसभा क्षेत्र के सभी गांवों और कस्बों को मार्च 2027 तक जल जीवन मिशन के तहत जोड़ दिया जाएगा। इसके लिए विभाग द्वारा तकमीना तैयार कर लिया गया है, जल्द ही टेंडर की कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने बताया कि सीकर, झुंझुनू और नीमका थाना में पेयजल उपलब्ध कराने के लिए इस वर्ष बजट में इंदिरा गांधी नहर आधारित वृहद पेयजल परियोजना के तहत सात हजार पाँच सौ बयालीस करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। परियोजना के तहत पिलानी विधानसभा क्षेत्र में पेयजल की समुचित व्यवस्था सुनिश्चित की जा सकेगी।
इस बजट घोषणा के अंदर माननीय मुख्यमंत्री जी ने पिलानी विधानसभा क्षेत्र के लिए इंदिरा गांधी नहर परियोजना से लगभग सात हजार इंदिरा गांधी नहर आधारित वृहद के पेयजल परियोजना सीकर झुंझुनू नीमका थाना के लिए लगभग सात हजार पाँच सौ बयालीस करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। इसमें इनकी पिलानी विधानसभा क्षेत्र के भी जितने भी जो गांव है, दोनों कस्बे हैं, इनके लिए इसके अंदर हम आने वाले बहुत जल्दी इनके एस्टिमेट भी बना लिए हैं, टेंडर भी लगाने जा रहे हैं और मार्च 2027 से पहले पहले आपके हर गांव को जल जीवन मिशन के तहत जोड़ देंगे। कोई भी आपका गांव और कस्बा नहीं बचेगा।
जनजातीय क्षेत्रीय विकास मंत्री श्री बाबूलाल खराड़ी ने विधानसभा में कहा कि TSP क्षेत्र के छात्रावासों में वार्डन शिक्षा विभाग से प्रतिनियुक्ति पर लगाए जाते हैं। उन्होंने स्पष्ट किया कि वार्डन के पद पर TSP क्षेत्र के मूल निवासी को ही नियुक्त किए जाने की कोई बाध्यता नहीं है। जनजातीय क्षेत्रीय विकास मंत्री प्रश्नकाल के दौरान सदस्यों द्वारा इस संबंध में पूछे गए पूरक प्रश्नों का जवाब दे रहे थे। उन्होंने कहा कि कार्मिकों के स्थानांतरण और खाली पदों को भरने की कार्यवाही संबंधित विभागों द्वारा की जाती है।
विभिन्न विभागों से प्राप्त सूचना के अनुसार अनुसूचित क्षेत्र में विभागवार स्वीकृति रिक्त पदों की सूचना परिशिष्ट अ पर संलग्न है। अनुसूचित क्षेत्र से गैर अनुसूचित क्षेत्र में एवं गैर अनुसूचित क्षेत्र से अनुसूचित क्षेत्र में स्थानांतरण करने के संबंध में कार्मिक विभाग विभाग क दो जयपुर ने परिपत्र दिनांक सत्रह सात दो हज़ार चौदह, दस ग्यारह दो हज़ार चौदह, तीन तीन दो हज़ार पंद्रह एवं सोलह सात दो हज़ार अठारह द्वारा समस्त विभागों के अतिरिक्त मुख्य सचिव, प्रमुख शासन सचिव, शासन सचिव, विभाग अध्यक्ष एवं विभागीय आयुक्त, संभागीय आयुक्त, जिला कलेक्टर आदि को निर्देश प्रदान किए गए। कार्मिकों के स्थानांतरण की कार्रवाई संबंधित विभागों द्वारा की जाती है। रिक्त पदों की भरने की कार्रवाई संबंधित विभाग द्वारा की जाती है। छात्रावासों में हम जो वार्डन लेते हैं वो शिक्षा विभाग से प्रतिनियुक्ति पर लेते हैं और उसमें ऐसी कोई बाध्यता है नहीं है कि आप TSP क्षेत्र से भी लें लें। वो पूरे राजस्थान में कहीं से भी अप्लाई कर सकता है और वो आने के लिए वो अवेलेबल है। ऐसा कोई नहीं है कि उसी क्षेत्र का लें, ऐसा संभव नहीं है।
Sujas Bulletin में फिलहाल इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।